नमस्कार दोस्तों, 1971 का युद्ध चली रहा था कि इधर इश्टन पाकिस्तान को एक नया नाम मिलने जा रहा था जिसे आज हम बंगला देश के नाम से जानते हैं पाकिस्तान को ये बात समझ में आ गई थी कि इस युद्ध में उसकी बहुत ही करारी हार होने वाली है तो इसलिए उसने अपनी सबसे टॉप क्लास की सम्मरीन PNS गाजी को जो है समुद्र में उतार दिया PNS गाजी का टार्गेट था भारत का सबसे विद्वंसक जहाज INS विकरांत दोस्तों INS विकरांत जो capable था किसी भी युद्ध को भारत के पच्छ में डालने के लिए जब ये बात इंडियन नेवी को पता चल जाती है तो उन्होंने एक प्लान के तहट INS विकरांत की जगा INS राजपूत को लेया कर खड़ा कर दिया था और INS राजपूत ने PNS गाजी को देखते ही जो है एक डेप्थ चार्ज किया और रात 12 बचकर 35 मिनट पर विषाखा पत्नम के पोर्ट पर एक जोड़दार धमाका होता है वो धमाका किसी और चीज का नहीं बलकि INS राजपूत दौरा दागी गई हुमिफाइल का था जो PNS गाजी से जाकर टकराई थी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैएट